लेटिस्ट अपडेट और खबरों के लिए TV1 इंडिया को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दबाना मत भूलें सीयम उद्धव के बर्तडे पर पुलिस कर्मियों के लिए 4500 मकानों की होगी लॉंचिंग 27 जुलाई से सुरू होगा ऑनलाइन आवेदन पालक मंत्री एक नाश्रिंदे ने दी जानकारी जान की बाजी लगाकर शहर और नागरिकों के सुरक्षा में जुटे बेघर पुलिस कर्मियों की खोद के घर की चिंता अब दूर होने वाली है पुलिस जवानों को घर दिलाने सीड को 4446 मकान बना रही है जिने खास तोर पर सीयम उद्धव ठाकरे के बर्तडे पर 27 जुलाई को लॉंच किया जा रहा है सोमार 27 जुलाई से ही आनलाइन आवेदन भी सुरू होगा जो 28 अगस्त तक चलेगा 15 सितंबर को इन घरों की लॉट्री खुली जाएगी इस उसर पर डिप्टी सीयम अजीत पवार ग्रीह मंत्री अमिल देश्मुक एवं हाउसिंग मिनिस्टर जितंद्र आवार के साथ ही रायगड की पालक मंत्री अधिती तटकरे भी मौजूद रहने वाले हैं बता दे कि पुलिस जवानों के लिए प्रस्तावीत 4,466 मकान सीटको की मेगा हाउसिंग परियोजना का हिस्सा है जिने खास तोर पर नगर विकास मंत्री की पहल पर पुलिस कर्मियों के लिए लांच किया जा रहा है ये मकान नईंबई के तलोजा, खारगर, कलमबोली, घंशोली और द्रोनागिरी नोड में निर्मित किये जा रहे हैं पच्चीस जार और पचास जार मासिक वेतन्स रेडियों के लिए प्रस्तावित इन मकानों की कीमत 19 लाक और 31 लाक के बीच होगी हलाकि इसकी लाँचिंग को लेकर सीट को अधिकारी अनभिग्य हैं उनका कहना है कि फिलाल इसकी कोई तयारी नहीं हो सकी है बियोरो रिपोर्ट, TV1 इंडिया